Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं iron ore pellets के defects के बारे में बताने वाला हूँ। आखिर ये defects बनते क्यों हैं, हमारा किस प्रोसेस में क्या प्रॉब्लम रहता है इसलिए ये defects बनते हैं, उसका मैं पूरा समाधान इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखते रहिए।
लंपी मास आयरन ओर या फिर सिंटर से डिफेक्ट बहुत ही ज़्यादा कम होता है pellets में। Pellets में लेकिन defects पाया जाता है, जैसा कि फिटेड, दो pellets या फिर उससे भी ज़्यादा pellets का एक साथ अटैच हो जाना, उसे हम लोग फिटेड कहते हैं। जो ज़्यादातर कारण ये है, ये फिटेड होने का कारण ये है कि इसमें बेंटोनाइट का परसेंटेज, जो उसमें एडिटिव्स मटेरियल यानी जो बाइंडिंग करने के लिए जो मटेरियल यूज़ किया जाता है वो बाइंडिंग मटेरियल का ज़्यादा हो जाना, या फिर मॉइस्चर कंटेंट यानी वाटर, वाटर व मॉइस्चर कंटेंट अगर ज़्यादा हो जाता है तो उसमें फिटेड होने का संभावना ज़्यादा हो जाता है। इसीलिए फिटेड से बचने के लिए हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा ना हो। मॉइस्चर अगर ज़्यादा हो जाएगा तो फिटेड बढ़ जाएगा, और बेंटोनाइट का परसेंटेज भी बहुत ही बढ़िया तरह से, यानी जो एडिटिव मटेरियल यानी बाइंडिंग मटेरियल जो हम यूज़ करेंगे उसका परसेंटेज बहुत ही ध्यान से मेंटेन करना पड़ेगा। अगर मेंटेन नहीं हुआ या फिर ज़्यादा हुआ तो ज़्यादा होने से क्या होगा, वो फिटेड जनरेट करेगा। अगर कम हुआ तो बॉल ठीक से नहीं बन पाएगा, ग्रीन बॉल या फिर pellets वो क्या हो जाएगा, डिफेक्टिव मटेरियल हो जाएगा, वो फट जाएगा, बाइंडिंग ठीक से नहीं होगा, वो फट जाएगा। मतलब दोनों तरफ से ही प्रॉब्लम है। अगर ज़्यादा हो जाता है फिर भी प्रॉब्लम है, अगर कम, कम होता है तो फिर भी प्रॉब्लम है। तो ज़्यादा होने से क्या हो जाएगा, ज़्यादा होने से क्या होता है, वो बाइंडिंग वो और भी बॉल्स को एक साथ अटैक करके पकड़ लेगा, वो मतलब फिटेड जनरेट करेगा। और अगर कम होता है तो वो मटेरियल को पकड़ के रख नहीं पाएगा, वो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। सिंपल भाषा में अगर बोला जाए, बाइंडिंग मटेरियल यानी बेंटोनाइट का अगर परसेंटेज कम रखा जाए तो ग्रीन बॉल का जीसीएस यानी ग्रीन बॉल क्रशिंग स्ट्रेंथ कम आएगा और pellets का सीसीएस यानी कोल्ड क्रशिंग स्ट्रेंथ कम आएगा। मॉइस्चर कंटेंट या फिर बेंटोनाइट का परसेंटेज ज़्यादा होने से फिटेड जनरेट होगा। वो फिटेड जनरेट होके क्या होगा, रिडक्शन में बहुत ही प्रॉब्लम करेगा, रिडक्शन सही से नहीं होगा, बेड सरफेस में बहुत ही प्रॉब्लम होगा, बेड सरफेस में एयर गैप, एयर गैप का प्रॉब्लम होगा, एयर गैप एयर ठीक से फ्लो नहीं हो पाएगा, इसके कारण क्या होगा, रिडक्शन नहीं होगा, रिडक्शन बढ़िया से नहीं होगा तो,
तो बढ़िया स्पॉन्ज आयरन नहीं बनेगा।
अब मैं बताने वाला हूँ pellets में रेड मटेरियल कैसे आता है। Pellets में रेड मटेरियल इसलिए आता है, वहाँ पर टेम्परेचर का डिफ़ॉल्ट होता है, टेम्परेचर सही से होता नहीं है, या फिर मटेरियल का बेड हाइट बहुत ही ज़्यादा हाई है और वहाँ पर टेम्परेचर उस बेड हाइट के मुकाबले बहुत ही कम है, इसलिए मटेरियल रेड निकलता है।
इसीलिए टाइम रिक्वायरमेंट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
वहाँ टेम्परेचर ठीक से फ्लो नहीं होता है, ठीक है। टेम्परेचर फ्लो नहीं होने के कारण क्या होता है, मटेरियल ऐसे ही रेड रह जाता है। उसके बाद कभी-कभी अगर प्लांट होल्ड हो जाए, होल्ड होने के कारण क्या होता है, जो मटेरियल क्लीन में है वो ठीक से पका नहीं है। उसके बाद जब होल्ड खुलता है तो रेड मटेरियल निकल जाता है।
और कभी-कभी क्या होता है, जो रोटरी क्लीन लगा होता है उसके अंदर जो रिफ्रैक्टरी लाइनिंग है यानी कास्टेबल है, वो क्या होता है, गिर जाता है। और गिरने के टाइम वो गिरता है pellets का बेड सरफेस पे। बेड सरफेस में गिरने के कारण क्या होता है, pellets चिपट जाते हैं, ठीक है, एक दूसरे से और भी बढ़िया तरह से चिपक जाता है एकदम। उसके बाद वो जब निकलता है एकदम मुंह से, एकदम मुंह को जाम कर देता है, क्लीन का आउटलेट को जाम कर देता है वो, ठीक है, वो बहुत ही प्रॉब्लम होता है, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही बढ़िया अपडेट पाने के लिए।